Hello friends, online Navya academy में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, अभी हम civics की सीरीज़ चला रहे हैं, civics और हिस्ट्री की सीरीज़ हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। और इससे पहले मैंने आपके पास संवैधानिक और असंवैधानिक निकाय का वीडियो आपको अपलोड कर चुका हूँ, जिससे मैंने लोकपाल से संबंधित आपके पास लोकपाल और लोकायुक्त के से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें यहाँ पे discuss की थी। उसका इतिहास क्या है और किस तरीके से पारित हुआ था, कब पारित हुआ था, ठीक है, और क्या-क्या उसका पूरा जो भी काम क्या-क्या होते हैं, लोकायुक्त क्या होता है, उसका संरचना, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, कितने सदस्य होते हैं, सारी चीज़ें मैंने आपके साथ discuss की हुई थी, ठीक है। तो आज इससे रिलेटेड मैं आपके पास कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूँ, लोकपाल और लोकायुक्त से रिलेटेड ही कुछ संबंधित मैं कुछ प्रश्न लेके आया हूँ। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। साथ ही ऑल का नोटिफिकेशन आप ऑन कर लें ताकि जो भी वीडियो जहाँ से अपलोड होती है सबसे पहले आप तक पहुँच सके, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम किस देश में लोकपाल की नियुक्ति की गई? तो सबसे पहले स्वीडन ने की थी इसकी, लोकपाल की नियुक्ति 1809 में की थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन, ये भारत में सर्वप्रथम लोकपाल शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो चार ऑप्शन आपके पास अशोक मेहता, एल एम सिंघवी, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी। तो एल एम सिंघवी की तरफ सबसे पहले भारत में लोकपाल शब्द का प्रयोग किया गया था। लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो जैसे कि आपको पता है कि लोकपाल कहाँ पर होता है? सेंट्रल में होता है और लोकायुक्त राज्य में होता है। तो सेंट्रल में नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति ऑब्वियसली है। तो यानी कि राष्ट्रपति क्या होता है? लोकपाल की नियुक्ति करता है। भारत में पहले लोकपाल की नियुक्ति कब हुई थी? तो भारत में पहले लोकपाल की नियुक्ति हुई थी 19 मार्च 2019 को। 19 मार्च 2019 को इसकी नियुक्ति हुई थी, ठीक है। जबकि सबकी सबसे, जैसे मैंने आपको सबसे पहले बार बताया कि पहली बार जब लोकसभा में 1968 में ये पेश किया गया था, ठीक है, और इतना लंबा टाइम लग गया था इसको। फिर 27 दिसंबर 2011, 27 दिसंबर 2011 को ये लोकसभा में, में इसको मंजूरी मिली थी। Then इसके बाद राज्यसभा में गया और राज्यसभा ने इसको फिर 17 दिसंबर 2013 को मंजूरी दी थी, ठीक है, और फिर लोकसभा के पास भेजा और फिर 1 जनवरी 2014 को, 1 जनवरी 2014 को राष्ट्रपति ने इस पर अपनी मुहर लगा दी थी, ठीक है। लेकिन ये 19 मार्च 2019 को लागू हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन है कि लोकसभा में, लोकसभा की नियुक्ति के लिए, लोकसभा की नियुक्ति के लिए बनाए जाने वाले चयन समिति में निम्न में कौन-कौन होते हैं? तो मैंने आपको पहले बताया था कि लोकपाल के लिए जो बनाई जाने वाली जो, जो चयन समिति इसका चुनाव करती है और चयन समिति की रिपोर्ट के आधार पर ही राष्ट्रपति क्या करता है, लोकपाल की नियुक्ति करता है। या लोकायुक्त की अगर बात करें तो लोकायुक्त के लिए भी चयन समिति बनाई जाती है और जब चयन समिति अपनी रिपोर्ट देती है तो उस रिपोर्ट के आधार पर ही राज्यपाल लोकायुक्त की नियुक्ति करता है, ठीक है। तो लोकपाल की नियुक्ति की बात हो रही है यहाँ पे, तो लोकपाल में अब सेंट्रल की बात हो रही है तो लोकसभा अध्यक्ष, देखिए चार सदस्य होते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, जो चयन समिति होती है उसमें एक अध्यक्ष होता, जो अध्यक्ष होता है वो होता है प्रधानमंत्री, और उसके बाद चार अन्य अध्यक्ष, चार अन्य सदस्य होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? लोकसभा सदस्य, लोकसभा अध्यक्ष बिल्कुल सही है, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त एक सदस्य होता है जो कानून का ज्ञाता होता है, बिल्कुल सही है। विपक्ष का नेता ये भी सही है। भारत का मुख्य न्यायाधीश ये भी सही है। अगर भारत का मुख्य न्यायाधीश अगर अनुपस्थित है या काम करने में असमर्थ है, नहीं हो सकता उपस्थित, तो वो अपनी जगह पे किसी और को नियुक्त कर सकता है। उपरोक्त सभी होते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपके पास, जैसे कि मैंने आपको पहले भी वीडियोस डाले हुए, यहाँ पे मैंने बताया भी यहाँ पे कि जब आपके पास ऑल ऑफ the above आ जाता है तो 99% इसके सही होने के चांसेस होते हैं। अगर आपको नहीं पता है, इनमें से कोई भी ऑप्शन आपको नहीं आता है, लेकिन आपको ये चीज़ दिख रही है, तो आप लगा दीजिए यहाँ पे तुक्का जिसे बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन पहले आप तुक्के पे भरोसे न मत रहिए, पहले आप उसको समझने की कोशिश कीजिए, पढ़ लीजिए इसको, ठीक है। लेकिन कभी कभार हो जाता है कि माइंड में ना आए वहाँ पे, तो आप इस तरीके से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकायुक्त की नियुक्ति के लिए बनाए जाने वाले, देखिए यहाँ पे लोकपाल की बात हो रही है, यहाँ पे लोकायुक्त की बात हो रही है, तो यानी कि ये सेंट्रल की बात है, यहाँ पे स्टेट की बात है। बनाए जाने वाले चयन समिति में निम्न में कौन नहीं होता है, निम्न में कौन नहीं होता है, तो विधानसभा अध्यक्ष होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे निम्न सदन होता है सेंट्रल में लोकसभा, और राज्य में निम्न सदन होता है विधानसभा, तो वहाँ अगर लोकसभा का अध्यक्ष यहाँ पे विधानसभा का अध्यक्ष होगा। यहाँ पे राष्ट्रपति एक कानून का ज्ञाता नियुक्त करता है, तो राज्य में राज्यपाल एक कानून का ज्ञाता नियुक्त करता है। एक विपक्ष के नेता वहाँ पे भी होता है और यहाँ पे भी होता है, ठीक है। तो सेम टू सेम सिचुएशंस होती हैं, कुछ अलग नहीं होता है, तो थोड़ा सा पदों के नाम चेंज रहते हैं। संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय या जिस भी राज्य में नियुक्त हो रहा है वहाँ का मुख्य न्यायाधीश उस, उस हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश होगा, यानी कि उपरोक्त सभी होते हैं, यानी कि option number D is right answer. Lokayukta की नियुक्ति कौन करता है? तो लोकायुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। लोकपाल या लोकायुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष, सत्तर वर्ष, ए और बी दोनों, छः वर्ष। तो ए और बी दोनों सही है, क्योंकि पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष, ठीक है, पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले हो। मैंने आपको पहले सिचुएशन बताई है, आप लोकपाल का टॉपिक ज़रूर देख लीजिएगा। संवैधानिक और असंवैधानिक निकाय डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पर से देख सकते हैं, तो आपको क्लियर हो जाएगा, फिर आप इजीली से टेस्ट को लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके पास है कि लोकपाल लोकायुक्त में अध्यक्ष के अलावा, लोकपाल या लोकायुक्त में अध्यक्ष के अलावा कुल कितने सदस्य होते हैं? तो आठ सदस्य होते हैं, जिसमें चार न्यायिक होते हैं और चार गैर न्यायिक होते हैं। कौन कौन से होते हैं गैर न्यायिक? तो गैर न्यायिक होते हैं जैसे कि S C, S T, O B C के अध्यक्ष हो गए और महिला आयोग के अध्यक्ष हो गए, ठीक है। और अगर न्यायिक की बात करें तो सभी वो जुडिशरी फील्ड से होने चाहिए। भारत का पहला लोका लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया? लोकपाल होना चाहिए यहाँ पे। लोकपाल किसे नियुक्त किया गया है? पीसी घोष को किया गया है। पीसी घोष मतलब पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। लोकपाल की नियुक्ति के लिए बनाए जाने वाले चयन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो लोकपाल की नियुक्ति के लिए, जैसे कि ऊपर मैंने अभी आपको बताया था कि लोकपाल की नियुक्ति हो रही है तो सेंट्रल में हो रही है, उसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। और यही बात अगर लोकायुक्त की नियुक्ति के समय होती है, राज्य में होती है, तो तब कौन होगा? मुख्यमंत्री, ठीक है। Option number D is right answer. Lokpal का अध्यक्ष कौन होता है? तो लोकपाल का जो अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को बिल्कुल नहीं, कैबिनेट मंत्री बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसका तो सीधा सा रूल है कि कोई भी नेता इसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होता है। कौन होता है? सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश को ही लोकपाल का अध्यक्ष बनाया जाता है, ठीक है। तो option number C is right answer.
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे 14 क्वेश्चन आपके पास है। 14 क्वेश्चन है कि लोकायुक्त लोकपाल निकाय में नियुक्त चार गैर न्यायिक सदस्यों में कौन शामिल है? तो कौन से चार जो गैर न्यायिक होते हैं, मतलब जो जुडिशरी फील्ड से नहीं होते हैं, तो कौन कौन से होते हैं वो? तो यहाँ पे आपके पास जैसे कि एससी यानी कि अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष, एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष, दोनों होते हैं, बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष बिल्कुल ये भी सही है। अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष ये भी सही है। तो यानी कि उपरोक्त सभी सही, सभी होते हैं। तो option number D is right answer, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में भारत के राष्ट्रपति द्वारा लोकपाल को, लोकपाल बिल को कब मंजूरी दी गई थी? तो मैंने आपको भी आपको ऊपर बताया था एक जनवरी 2014 को। लोकपाल लोकायुक्त निकाय में सदस्य होते हैं, चार न्यायिक होते हैं, बिल्कुल सही, चार गैर न्यायिक होते हैं, बिल्कुल सही, यानी कि ए और बी दोनों आपके पास सही हैं। लोकपाल तथा लोकायुक्त किस प्रकार का निकाय है? तो दोनों क्या है, असंवैधानिक निकाय हैं, बाद में जोड़े गए हैं, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कि इसका क्या क्या चीज़ यहाँ पे आगे हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि लोका, लोकपाल लोकायुक्त का कार्य होता है, लोकपाल लोकायुक्त, लोकपाल और लोकायुक्त का कार्य होता है। तो क्या होता है? नंबर ए, भ्रष्टाचार पर रोक लगाना, रोक हेतु तो निष्पक्ष जांच की जाती है, इसका हम काम होता है, बिल्कुल सही है। पंचवर्षीय योजना का प्रारूप तैयार करना बिल्कुल गलत, ए और बी, तो यानी कि आपके पास ऑप्शन नंबर ए सीधे आपके पास सही है, ऑप्शन नंबर ए। यदि किसी अवस्था में प्रधानमंत्री पर जांच की जाती है, अगर बाई चांस किसी भी सिचुएशन में प्रधानमंत्री भी जांच के दायरे में आ जाता है, आता है, ठीक है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय जैसे कि न्यायपालिका सेनाएं हो उनको बाहर रखा गया है। अब राष्ट्रपति के पास अंतर्राष्ट्रीय समझौते, संधियाँ, आंतरिक बाह्य सुरक्षा और अगर बात करें अंतरिक्ष परमाणु संबंधी सारे विभाग होते हैं, इनको छोड़ के जो भी मैंने नाम ली, इन विषयों को छोड़कर बाकी सभी प्रधानमंत्री के बाकी जो विषय हैं वो इस जांच के दायरे में आते हैं। अब कभी सिचुएशन हो जाती है कि प्रधानमंत्री भी अगर उस दायरे में आ जाता है तो फिर कितने बहुमत आवश्यक होते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री पर डायरेक्ट कार्रवाई नहीं की जा सकती, उसके लिए एक पहले बैठक बैठेगी, लोकपाल की एक बेंच बैठती है और उसको फिर पहले एक फैसला लेना होता है जो कि दो बटे तीन बहुमत से लिया जाना अनिवार्य होता है, ठीक है। तो option number D is right answer. निम्न में कौन लोकपाल के क्षेत्राधिकार से बाहर है? तो इसमें बताना आपने कि कौन से, कौन सा जो लोकपाल के क्षेत्र, क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता, यानी कि लोकपाल के अधिकारों के कार्यों के अंतर्गत नहीं आता है। तो ऑप्शन नंबर ए सभी प्रकार के मंत्री बिल्कुल आते हैं, एनजीओ ट्रस्ट ये भी आते हैं, न्यायपालिका एवं सेनाएं मैंने अभी आपको अभी आपको ऊपर इसके बारे में क्लियर किया था, यानी कि न्यायपालिका एवं सेनाएं जो होती है इससे बाहर हो हैं, ठीक है। न्यायपालिका निष्पक्ष जांच करने के लिए होती है और सेनाओं को इससे बाहर रखा गया है, ठीक है। तो यानी कि option number C is right answer. NOTA मतलब यहाँ पे क्या है, नन ऑफ द एबव, ठीक है, कुछ अलग नहीं है, यानी कि इनमें से कोई नहीं, शॉर्टली मैंने उसको लिख दिया है नोटा। तो फ्रेंड्स ये था आपके पास लोकपाल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसी तरीके की वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलता हूँ जल्दी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।